उधारी वापस लेने के लिए मोहन धूप में पसीना बाहा रहा है पर सिर्फ तारीख वितारीख पा रहा है और एसी में बैठा रोहन पैसे ऑनलाइन पा रहा है कैसे? खाता बुकर, डिजिडल इंडिया का डिजिटल खाता, मुफ्त, सुरक्षित वरासान हलो, आप देख रहे हैं दिलललन टॉप और मैं हूनिखित, IIMC यानि कि इनियन इंस्टूट अफ मास कम्यूनिकेशन, हिंदी में कहते हैं भारती जन संचार संस्थान पिछले कुछ सालों में शिक्षन संस्थानों की रैंकिंग राप उठा कर देखेंगे, तो जन संचार के शेतरे में देश का सबसे टॉप संस्थान इस संस्थान को भारत सरकार का सूचना एबं प्रसारंग मंतर रहे चलाता है, यानि कि एक सरकारी कॉलेज है सितंबर 1965 में इंद्रा गांधी ने संस्थान की नीव रखी थी IIMC एक साल का डिप्लॉमा सर्टिफिकेट देता है मेन कैंपस इसका दिली में है और इसके पाँच तीजनल कैंपसेस हैं जो की देश के अलग-अलग हिस्सों में है हम आपको इस सब इसलिए बता रहे हैं क्योंकि IIMC के दिली कैंपस में सूडिन्स धरने पर बैठे हुए हैं 2019-2020 के लिए हिंदी और अंग्रेजी पत्रकारिता की फीस बढ़ा कर 95,500 रुपय कर दी गई है याने कि तक्रीबन तक्रीबन एक लाग साड़े चार हजार कम है पिछले सेशन में ये फीस थी 89,000 याने कि 79,000 माने फीस सीधे 20.89 क्रतिशत बढ़ा दी गई है उर्दु पत्रकारिता की फीस 53,500 कर दी गई है ये 2018-19 में 43,000 रुपय थी रेडियो एवं टीवी पत्रकारिता की फीस 1,68,500 रुपय कर दी गई है जो कि पिछले सेशन में 1,45,000 थी विग्यापन एवं जन्संपर कोर्स के फीस 1,31,500 रुपय हो गई है पिछले सेशन में ये फीस 1,12,000 थी अब आते हैं स्टूडिंस की मांगों पर कि वो क्या चाते हैं स्टूडिंस की मुख्य मांग फीस को लेकर है उनका कहना है कि सभी कोर्सिस की फीस 2018 उनने इसके सेशन फीस के बराबर ही ली जाए साथ ही 5 साल तक फीस न बढ़ाई जाए आएमसी में बॉइस होस्टेल के एक कमरे की महीने बर की फीस 5250 रुपए है जबकि गर्स होस्टेल में एक कमरे की फीस 65 रुपए है चात्रों की मांग है कि इस फीस को कम किया जाए लड़कों के मामले में एक कमरे में तीन चात्र रहते हैं तो बावन सो पचास के एफीज तीन चात्र मिलकर भरते हैं आएम से भी लड़कियों को पूरी होस्टल से विदा मिलती है लेकिन लड़कों के होस्टल में सिर्फ 14 कमरे हैं पर कमरे के हिसाब से यानि की एक कमरे में तीन चात्र रहते हैं जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया था तो 42 सीटे हुई पांच कोर्सों को मिला करके सिर्फ 42 लड़कों कोई होस्टल मेल पाता है इस वज़े से कैंपस से बाहर रहने का खर्च उठाने के लिए जितने पैसे चाहिए वो जो उठाना कम आये वाले परिवारों के लिए मुश्किल है चात्रों की मांग है कि सभी सूट्स को हॉस्टल की सूविदा दी जाए इनके अलावा चात्रों ने हॉस्टल का फ्यू टाइम हटाने नोटिस ने काला उसमें ये ताकीद की गई चात्रों को कि 15 जनवरी 2020 तक दूसरे सेमस्टर की फीस आफ जमा कर दीजिए चात्रों का कहना है कि जब तक फीस कम करने वाली मांगे उनकी मान ली नहीं जाती तब तक इस नोटिस को रद किया जाए हिंदी पत्रकारता की स्टूडंट अबंति का अतिबारी से हमारे साथ है अभिशेक ने बात की उन्होंने अभिशेक को बताया चब्विस नॉंबर को चात्रों की संस्थान के अधिकारियों के साथ मीटिंग हुई थी प्रशासन ने तर्क दिया कि हर साल फीस दस फीसिद्धी की रेट से बढ़ती है लेकिन पिछले साल की तुलना में जो वृद्धी हुई है वो इस गंडित से मेल नहीं खाती है आएमसी प्रशासन का कहना है वो भी जान लेते हैं आएमसी की एक सीनियर अधिकारी ने हमायर साती अविशेक को बताया आएमसी में फीस फृद्धी के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे है चातरों से संस्थान बाचीत कर रहे है तीसरा बिंदू 4 दिसंबर को इंस्ट्यूट की तरफ से ओपन हाउस मीटिंग बुलाई गई चातरों की परेशानियों को सुना गया आएमसी प्रशासन और बाकी फैकल्टी भी इसमें मौजूद थे तीसरा बिंदू यह है चातरों की मांग पर विचार करने के लिए कोस्ट डिरेक्टर्स की एक कमिटी बनाई गई है और इस कमिटी के अध्याक्ष है डीन आएमसी प्रशासन ने प्रदर्शन कर रहे चातरों को समझाया कि हॉस्टल या मैस की फीस में किसी भी तरह की बढ़ोतरी नहीं की गई है अगला बिंदू यह है कि आएमसी मेरिट कमीन स्योजना के अध्याथ चातरों को सहायता देती है हम दूसरे समिस्टे की फीस भरने की तारीक से पहले ऐसे चातरों की लिस्ट जारी कर देंगे हाला कि प्रशासन लिखित समाधान देने के मूड में नहीं है उनका कहना है कि हम समय समय पर सर्कुलर जारी करते रहेंगे स्टूडिंस का यह कहना है कि जब तक प्रशासन उनकी मांगे लिखित में नहीं मान लेता वो धरने पर बैठे रहेंगे कामन बॉक्स में लिखके बताईए कि आप कोई जानकारी कैसे लगी और अगर इस जानकारी में आपको कोई गुंजाईश नजराती है तो वो भी लिखिएगा कि कैसे ही इस तरह की वीडियोस को हम बैतर बना सकते है आप देख रहे थे दिरलन टॉप इस वीडियो के लिए रिसर्च की थी हमारे साथ अविशेक ने और कैमरे के पीछे हमारे साथ ही रोहानी